3, start संसकार टेक्निकल में आपका स्वागत है मैं सजित कुमर चुछान जो पॉल टेक्निक्स रिलेटेड लगतार वीडियो बना रहा हूँ तो आज का ये वीडियो माइनिंग के बच्चों के लिए काफी इंपार्टिंट होने वाला है क्योंकि माइनिंग के बहुत सारे बचे परसान है खास कर first day certificate को लेकर और उसकी ट्रेनिंग कहा होगी खास कर जारखंड में तो ऐसे बहुत सारे बचे परसान है खास कर 2021 के सेसन में क्योंकि 2021 में आप जो लगते लोगmand का अलड़ी माइनिंग कमप्रीट हो गया ट्रेम कर रहे हैं जो बजो माइनिंग कर रहे है उनके फस्ट्ट Certificate को लेकर उन्हेघ लगतार समस्य हो रही थे कि सेcycleonal रूल तो काफी ही चेंज हो गाई है और रूल होने के बाद आप certificate कहां से मिलेगा कैसे मिलेगा तो चलिए आज के इस वीडियो में आपके लिए काफी कुछ खास होने वाला है क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं बताऊंगा कि आप जारखंड में कहां से ले सकते हैं तो जारखंड में आपको पुरा लैब सेटप घुमा देता हूं उसके बाद मैं आपको डिटेल बताऊंगा तो चलिए भई आप मैं पुरा सा आपको ले चलता हूं तो यह आप देख रहे हैं कि आकास हॉस्पिटल एंड फैमिली हेल्प एंड वेलफर फाउंडेशन के द्वारा फस्टेट की ट्रेनिंग सेंटर और यह ट्रेनिंग सेंटर का मैं आपको पूरा लोकेशन दिखा दे रहा हूं कि यह भगवति कॉलनी में है और चास भगवति कॉलनी तो भी चलो मैं अब आ पहला बेट्स जो है वो तीन तारिक और फिर एक दस तारिक से भी स्कार्ट है तो भी चलिए थरवरी में आपको 14 तारिक तक के अंदर साटिफिकेट मल जाएंगे और ट्रेनिंग करना अनिवार है कि ट्रेनिंग में आपको रेगलर रुए में करना होगा अटेंड होकर करन होगा तो यह भी बात मैं आपको बता दे रहा हूं तो चलिए यह हो गई पहला रूम आप चलते हैं ट्रेनिंग के लिए उपर लैब में तो चलिए अब मैं लेब ले चल रहा हूं आपको तो अब आप देख रहे हैं कि लैब और यह प्रैक्टिकल ट्रेनिंग लैब है और यहाँ पर देखे अब मैं आपको लैब में ले आया हूं और यह लैब है प्रैक्टिकल ट्रेनिंग का फॉस्टेट का और माइनिंग के बच्चों के लिए बच्चे परसान होते हैं कि कहां से माइनिंग करना है फस्टेट का कब से कम कहां से कंप्लीट होगा तो ये आपके लिए एक positive है कि आप आकर यहां कर सकते हैं बाकि इसका सारा detail कैसे करना है क्या लगेगा charge ये सारा चीज हम लोग अभी official inquiry भी लेंगे तो official inquiry लेकर फिर उसको मैं second video में डालता हूँ तो ये पहले तो मैंने आपको बता दिया कि यहां से training आप कर सकते होगा तो चलिए सारा update फिर आपको लोगों को देते हैं तो अगले video में तब तक के लिए जै हिंद जै भारत